हलो फ्रेंड्स मैं हूँ नेहा और मेरे चैनल नेहा चाइजवेदिक टिप्स पर आपका स्वावत है फ्रेंड्स आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा यूश्फुल और इन्फरमेटी होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ मेथी दाना खाने के और मेथी दाना के पानी पीने के अद्बुत फायदे के बारे में जिसके बारे में जानकर आप काफी हैरान हो जाएंगे कि आपके घर में कीचेन में एबलेबल मेथी दाना जिसका कि आप सबजी में परयोग करते हैं तड़का लगाने में परयोग करते हैं उसके इतने सारे विनफिट्स हो सकते हैं आपके सिहत के लिए आपके स्कीन के लिए आपके बालों के लिए सभी प्रकार के समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मंद होता है मेथी दाना तो पूरे डीटेल से मैं सब कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूं कि किस-किस बीमारी को आप मेथी दाने का परियोग करके दूर कर सकते हैं और और सेयर भी कीजिएगा वीडियो को और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके प्रेस कर लिजेगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन साब को मिलता रहा है प्रहें सबसे पहले मैं आपको बता देती हूं कि मेथी दाना क के लिए बहुत ही जरूरी पोसक्तत्तों होता है इसके अनाव इसमें फॉस्पोरास एंटी ऑक्सिदेंट स्कूर्ण एंटी इंफ्रमेट्रिक पाया जाते हैं चोंकि आपकी रोग प्रतिदों दक छमता को बढ़ाते हैं कोई विवारें इंफेक्शन आपको नहीं होने दे इसी गंबेर समस्याओं से भी छुटकारा पा सकते हैं और इन सभी विवारें को दूर कर सकते हैं लेकिन मैं आपको एक भी बता दूं कि बहुत कम ही लोग जानते हैं कि मेथी दाना जो है गुटने के दर्द के लिए भी काफी कारगर होता है तो मेथी दाना के पतियों का पर्योगी लोग जातर करते हैं सबजी के रुप में करते हैं सबजी भी काफी बना कर खाते हैं पराट्थे में इसका बहुत ही ज़्यादा प्रयोग किया जाता है लेकिन वैसे मेथी दाने के जो बीज है मेथी के बीज काफी कड़वे होते हैं स्वाद में लेकि स्वास्त की लिए बहुत ज़्यादामंद होते हैं और आयरुवेड में काफी सारे और सदियों में इसका बहुत ज्यादा प्रयोंकि प्रयोग किया जाता है क्यों कि इसके प्रयोग करने और किंग विमारियों को दूर करने के लिए आप इसका परयोग कर सकते हैं। सबसे पहला इसका फायदा है कि वजन को बहुत ही तेजी से कंट्रोल करता है। जो लोग मोटापा की समस्या से परिसान है या आपने वजन को कम करना चाहते हैं। पेट की चरबी उनकी काफी हो गई है कि वाल उसको भी अगर रिडिवस करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही ज्यादा फायदे मंद होता है। परियों किस तरके से करना है और मैं आपको बता देते हूं। रात को कुछ मेथी दाना को यानि कि एक चमच एक में बर भी में वता रही हूं। एक गलास पानी में एक चमच मेथी दाना को डाल कर इसको भीयों कर रात भर के लिए छोड़ दीजिए। सुबह में आप इस पानी को जो है हलका सब वाल किजिए लो से मीडियम फ्लेम पे और 10 से 20 परशंट जब पानी जल जाए यानि की 80 परशंट जब पानी बच जाए तब इस मेधी दाने को चान कर मेधी दाने को चाहे तो आप चबा चबा कर खा सकते हैं कि इसमें फाइबर भर कर लेते हैं तो आप रिजल्ट इसका देव कर हैरान हो जाएंगी क्योंकि आपका वजन काफी तेजी से कम हो चुका रहेगा इसका सेकेंड वेन फीट है कि आपके पासन के लिए को बेहतर बनाने के लिए काफी पादेबंध होता है जिन लोगों को अपच गय से समस्या बन चुझ को बना के और आप टाइट डिबर में घर कर सकते हैं जब आपको पर्योग करना प्रिएक ले रहे है तो एक छोटा चंच ले सकते हैं भड़ा चंच थोड़ा चभडा ले ले लेना है और इस आपको खाकर और एakers गरम पानी पी लेना है खाना काने के बाद या जब जो नहीं पता दो कि मेथी के साथ करते हैं जो धागे वाली मिस्री आती है उसको भी एकर पीस कर यह से पावडर में मिक्स कर देते हैं तो टेश्ट भी बढ़ जाएगा और आपको करवा भी नहीं लए गाएगा और मिस्री के भी काफी थारीके से आपको प्रयोग करना है काम करता है क्योंकि मैं अगर को सरी में कोलेश्टल की मातरा ज्यादा बढ़ जाती है तो आपको बहुत सारी बीमारिया मेथी दाने का पानी कैसे बनाना है मैं आपको पहले बता दी हूं और बाद में भी बता दूंगी अच्छे से इसका फॉर्थ मेनिफिस्ट है कि डियाविटी को कंट्रोल करने के लिए रामबार इलाज की तरह काम करता है इसके लिए आप मेथी दाने के पाड़र का भी पर्योग कर सकते हैं रात को भी गो कर मेथी दाने को एक गलास पानी में और सुबा मीं से हलका सा गरम करके मेथी दाने को चानकर इसका पर देली सुबा में खाली पिट करने इस वात का ध्यान रखेगा तो इस तरीके से अगर प्रयोग करेंगे तो आपका डाइबिटीज आपका सुगर जो है कंट्रोल रहेगा इसका फीफ्ट मेनी फीट है कि घुटनों के दर्द के लिए ज्वाइन के लिए बहुत ही अच्छा होता है जो लोग घुटने की दर्द की समस्या से परिसान है यह डिया कम जोड हो गई है उनके लिए मेथी दाना काफी कारगर है इसके लिए आप मेथी दाने के पाड़र का परियोग कर सकते हैं पानी का परियोग कर सकते हैं और इसके अलोग जो है मेथी दाने को गरम पानी में पीस का पेश्ट बनाकर घुटनों पर भी लगाएं तो इससे भी आपको घुटने मेलीक होता है जो कि KULLESDSS KARE C org कार sto है मैं आपको पिर सारी को सरी में बैट कोलेस्ट्ल के मात्रा जाद ही रहेगी तो हाट टेकाने कंसे । जाद हो जाते हैं हैं जब आपका कोलेस्ट्रा नियंतीत रहेगा तो हाट ऐसे है स्वास्त रहता है तो आप इसका प्रयोग जो है मेथी दाने का प्रयोग हार्ट को स्वास्त रखने के लिए कर सकते हैं प्रयोग करने का तरीका सिंपल है पाउडर का प्रयोग कीजिए या पानी का प्रयोग कीजिए दोनों तरीके से कर सकते हैं इसका सेवेंथ में फिट है कि आपकी किर्णी क डॉक्टर भी सलाह देटे आप जो हैं एक महीना तक मेति दाने के पानी का पूर किजीों कि इसमें एंटी-सीड़न होते हैं जो की किली काफी फायदेमंद होते हैं तो इसको और किड्नी को पानी का पुक्पे जीए इसके पहला है कि पूर तो ओकि अच्छा है वर्दान की त सुभा इसे पीस कर बालों पे बालों की जड़ों में लगाई एक घंटे बाद बालों को दो लीजिए ऐसा अगर हुपते में आप दो बार करते हैं इसे आपके बालों से जो भी समस्यां है बिल्कुल ही खतम हो जाती है राम पांड लाज की तरह काम करता है नाइफ मेने पीलिंग में भी मदद करता है तो अगर आप इसकीन को स्वस्तक ना चाहते हैं तो आप मेथी दाने का पानी का प्रियों की जिए इसका लाश्ट और तेंथ में पीठ है कि सर्दी खासी जुकाम की समस्या में भी काफी फैदेमंद होता है अगर आपको सर्दी खासी जुका फैदि जिस प्रियों के लाश्ट के लाएक थाइगा घंद लेम तोença फैदेव के रही को तृमिट यो क्याया लगी और आपको थोड़ी बिचते को लाइक किजिएगा जद्थ जाद कीजिए और यश्य और बीचते warum टानी के लिएख जड़ाने के आता यावी ऐमाने में ह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश कर लिजेगा ताकि हमारे आने वाली वीडियोच का नोटिफिकेशन सापको मिलता रहा हुए अपने नेक्ट वीडियो में ऐसे इंफरमेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद